इन दिनो सोशल मीडिया पे एक मैसेज स्टेजी से वाइरल हो रहा है जिसमें ये दावा किया जा रहा है कि 2000 का नोट बंध होने के बाद 1000 का नोट फिर से शुरू कर दिया जाएगा मैसेज में दावा किया जा रहा है कि इसी वित्वर्ष रिजर्व बैंक आफ इंडिया एक हजार का नोट फिर से शुरू कर सकता है भारतिय रिजर्व बैंक ने इसी लेकर सफाई दिया है बैंक का कहना है कि एक हजार रुपे का नोट शुरू करने का कोई प्लान नहीं है और ना ही एक हजार रुपे के नए नोट छापने पर शीर्स बैंक विचार कर रहा है समचार एजिंसी एन आई ने सूत्रों के हवाले से बताया कि एक हजार रुपे का नोट दुबारा शुरू करने पर बिल्कुल भी विचार नहीं कर रही है बता दे कि 2016 में 500 रुपे के पुराने नोट और 1000 रुपे के नोट को बंद किया गया था 1000 रुपे का नोट बंद करने के बाद 2000 रुपे का नोट केंदर सरकार के द्वारा लाया गया था हलाकि RBI ने इसी साल 19 मई को 2000 रुपे का नोट भी वापस लेने की घोशना कर दी है